उत्तर प्रदीश गन्ना शोध परिशद शाजहापुर द्वारा विक्सित गन्ना बुवाई की ट्रेंच बिधी उत्तर प्रदीश गन्ना शोध परिशद की स्थापना 1912 में शाजहापुर में गन्ना शोध केंद्र के रूप में हुई थी शोध परिशत द्वारा विक्सित उन्नत तक्नीक को क्रिशकों तक पहुचाने है तू सतत प्रयत्न शीव गन्ने के अधिक उत्पादन एवं चीनी परता है तू बुवाई की ट्रेंच विधी ट्रेंच विधी से बुवाई के लाब किसान भाई गन्ने की बुवाई से पूर्व मिट्टी की जाच अवश्य कराए जिससे मिट्टी में पोशक तत्वों की कमी एवं अधिक्ता का पता चलता है जिससे संतुलित मात्रा में फसल की बुवाई से कटाई तक पोशक तत्वों की पूर्थी होती रहती है साथ ही मृदा उत्पादक्ता में व्रिधी एवं मृदा और वर्था में इस्थायत्व लाया जा सके मृदा परिक्षण हेतू नमूना एकत्रण की विधी पहली वी आगार का 8-9 इंच गहरा गड़ा दूसरी एक एकड में 10-15 इस्थानों में नमूना एकत्रण मिट्टी पलट हल द्वारा हरी खाद की पलटाई खेत की तयारे पहली जुताई मिट्टी पलट हल से 2-3 गहरी जुताई कल्टीवेटर अथ्वा हैरों से ट्रेंच ओपनर द्वारा 120 सेंटीमेटर की दूरी पर 30 सेंटीमेटर चौड़ी 25-30 सेंटीमेटर गहरी ट्रेंच बनाना ट्रेंच विधि में खाद एवं उर्वरक की संस्तुत मात्रा पहला 50 कुंटल प्रेस मड या 100 कुंटल गोबर की सड़ी खाद दूसरा 180 से 200 किलो नाइट्रोजन, 80 किलो फासफोरस, 60 किलो पोटाश एवं 25 किलो जिंक सलफेट बुआई के समय कार्बनिक खाद एवं नाइट्रोजन की तिहाई मात्रा तथा फासफोरस, पोटाश एवं जिंक सलफेट की पूरी मात्रा नालियों में प्रियोग करना चाहिए लंबी टाइन वाले कल्टिबेटर से खाद को मिलाना वा कड़ी परत तोडना बुआई हेतु गन्ने के दो आँख के टुकडे काटना बाविस्टिन द्वारा बीज उपचार 0.1 प्रतिशत 112 ग्राम बाविस्टिन और 112 लिटर पानी गन्ना बुआई का तरीका दोहरी पंक्ति विधी यानि एक मीटर में दो आँख के दस टुकडे एक हेक्टेर में 75 से 80 कुंटल बीज की आविशकता भूमी उपचार हेतु क्लोर पाइरी फॉस 20 EC 5 लिटर 1875 लिटर पानी प्रति हेक्टेर फोरेट 10 जी 25 किलोग्राम प्रति हेक्टेर पेडों के उपर 2 से 3 सेंटिमेटर मिट्टी डाल कर ढखना ट्रेंच में गन्ने का जमाव ट्रेंच में गन्ना और आलू ट्रेंच विधी संशोधित आई गन्ना करो किसान 40 प्रतिशत अधिक उपज है मिले स्वतह वर्दान मधूर क्रांति के शैशवने सच में ली अंगडाई भोर हमारा सुखमय होगा कहें क्रशक सब भाई राष्टर तुम्हारे लिए समर्पित हम सबका टन प्रान ट्रेंच विधी संशोधित आई गन्ना करो किसान 80 से 90 प्रतिशत तक ये जमाव देता है पानी की भी बचत करे गन्ना सीधा रहता है और वरकों को सही दिशादे चीनी परता बढ़ता है नहीं सोचता है आने को दीमक भी तो डरता है ब्यात मिर्त्युदर नियू न दिखे चहूं और खुशी मुसकान ट्रेंच विधी संशोधित आई गन्ना करो किसान अन्ता फसल आप कर सकते आम और गुठली के दाम आलू लहसुन और राजमा लाही गेहूं आय काम गन्ने मोटे लंबी होते उपज बढ़े जैजै श्री राम अन्ता फसल नहीं स्परधा दोनों फसल सहज अंजाम कम रगबे में व्रधी अधि ये सुलब निधी मेरे भगवान ट्रेंच विधी संशोधित आई गन्ना करो किसान सुनो जुलाई और अगस्त में मित्रों करो बधाई और जून में गन्ना चाहे मिटी बूल चलाई खर्पतवार नियंत्रन हेतू खुर्पी राज सम्हालो अथ्वा सोडियम सॉल्ट मेट्री ब्यूजीन पौधों पर डालो हर हर फेहरे फसल आपकी मित्र करें गुडगान ट्रेंच विधी संशोधित आई गन्ना करो किसान एक माह में पूर्ण हो गया इसका अधिक जमाव पौधे ही पौधों का जमघट बड़ता खेत प्रभाव 15 सितंबर से अक्टूबर शरत गाल में बोना मध्य फरवरी और मार्च तक यह बसंत का सोना देर बुवाई अपरेल मई तक कहें शोध संस्थान ट्रेंच विधी संशोधित आई